Bharatiya Janata party का जो मनोस्थिति है ना, वो ऐसी हो गई है कि उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है
अपने घर में हथियार रखो।
कि करें तो करें क्या। उन्होंने कई प्रयास किए, हर प्रयास में देश के लोगों ने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया। जितना उन्होंने गलत प्रयास किए उतने ही अधिक लोग जुड़ते गए। हम तो ये यात्रा लोगों को जोड़ने के लिए कर रहे हैं, लोगों के मन से नफरत मिटाने के लिए कर रहे हैं, लोगों के मन से ईर्ष्या घृणा मिटाने के लिए कर रहे हैं, भारत को जोड़ने के लिए कर रहे हैं। और बार बार मैंने आग्रह किया, मोदी जी अभी भी यात्रा खत्म नहीं हुई है, आइए आप तिरंगा हाथ में लीजिए, राहुल गांधी जी के नेतृत्व में चलिए। तीन घंटे, ज्यादा नहीं, तीन घंटे, ज्यादा नहीं होगा आपसे। पैर में छाले पड़ेंगे, सर्दी जुकाम का भी डर रहेगा। हम नहीं चाहते देश के प्रधानमंत्री को कोई तकलीफ हो। तीन घंटे चलिए, तिरंगा थामना पड़ेगा मोदी जी, ये एक प्री कंडीशन है। तिरंगा थाम के चलिए, आपके मन से सब ये जो गलत विकार है ना, ये सब निकल जाएंगे जब तिरंगा हाथ में होगा और जब समस्त लोग जोड़ने की बात करेंगे, कोई तोड़ने की बात नहीं करेगा, आपके मन से विकार मिट जाएंगे। आपके साथ में आपके कैबिनेट के सहयोगियों को भी लाइए, उनको तीन घंटे मत चलाइए, Amit Shah साहब को पंद्रह मिनट, और पंद्रह मिनट में उनको फायदा मिलेगा, उनको फायदा मिलेगा Amit Shah साहब। स्मृति दीदी को पांच मिनट
भगवान।
फायदा मिलेगा। चलिए राहुल गांधी जी के नेतृत्व में पांच मिनट दीदी चलिए। आपके मन से जो ये घृणा है, ये उठ पटांग के आप ट्वीट करते हो, सब बंद कर दोगे, मुझे पता है, क्योंकि ये जोड़ने की बात है। जब लोग वहां पे जोड़ने की बात करेगा, जब सब लोग वहां पे तिरंगा लेके चल रहे होंगे, जब चारों तरफ भारत माता की जय के उद्घोषण होंगे, हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगेंगे, आप ये सब जो शर्ट, पैंट, जूते, कपड़े, कंटेनर, इन सब से आप ऊपर आ जाओगे और फिर इसकी बात करोगे कि महंगाई कैसे कम की जाए, रोजगार कैसे उपलब्ध कराया जाए, देश की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ कैसे बनाया जाए, झूठ कैसे खत्म किया जाए, इकोनॉमी से भी और वार्तालाप में भी। तो चलिए, और हम तो आपको कहेंगे मोदी जी, आपने हमारे लोगों का तो अपमान किया, कोई बात नहीं, क्योंकि हम तो जोड़ने की बात कर रहे हैं। उस अपमान के बाद भी हम कह रहे हैं हमारे नेतृत्व में चलिए। राहुल गांधी जी आधी बांह का शर्ट पहन के आगे चलेंगे, मोदी जी आप पूरा स्वेटर पहनना।
I just keep writing.
वादा करता हूं, Congress का कोई आदमी ट्वीट नहीं करेगा आपकी फोटो। आप पूरा स्वेटर मफलर डाल के चलिए, तीन घंटे चलिए मोदी जी, सब विकार खत्म हो जाएंगे तिरंगा हाथ में लेके।